असलाम अलेकूम, वेलकम टू मा यूटूब चानल, फैमिली जेस्तर खान, आज हम बनाने जा रहे हैं मेथि और मुंकी डाल की सबसी, यह बहुत ही टिस्टी लगती है, इसके अंदर हमने सेंग डाल के बनाया है, जो लोग नहीं पसंद करते हैं, वो भी खाएंगे, यह हमने कर लेंगे, यह हमने 56 हरी मिच, और 56 हमने लसन की जवे लेगे, इसे हम पीस लेंगे, इसे हम दरदरा पीसेंगे, बारीक नहीं, देखे, अब हमने कड़ाई में वन एन हाफ चममच तेले लिया है, इसके अंदर हमने कड़ी पत्ते शामिल कर दिये हैं, जो हमने जटनी लसन और मिच्ची की पीसी थी, उसे हमने शामिल कर दिया है, इसे हमने वाटी भी कंगाल के इसमें डाल दी है, और इसे हम अच्छे से भून लेंगे, पैकि इसका पानी खुश्क हो जाए, और चटनी हमारी अच्छे से भून जाए, तेल उपर दिखाई देने लगे, इसे हम अ यह देखिए हमने मेथी को कट कर लिया है यह हमारी चटनी अच्छे से भून गई है अब हमने इसमें दाल शामिल कर दिया है अब इसमें हम नमक एक चमच और आधी चमच हम हल्दी पॉडर शामिल करेंगे इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे इसके बाद हम इसमें कटीवी मेथी शामिल कर देंगे हम इसे ढखके गलने के लिए ऐसे ही रख देंगे इसे उपर नीचे नहीं करेंगे मेथी के पानी में नीचे मूंगी डाल हमारी कल जाएगी अब हम इसे ढख देंगे यह हमने सेंग को पून लिया है इसे हमने ऊट लिया है कूटनी की मदद से यह हमारी सबजी मुलायम हो गई है और दाल हमारी नीचे कल गई है इसे हम थोड़ा और गलने के लिए रख देंगे दाल को आप चेक कर लें कि आपकी दाल गली है या नहीं अगर आपकी दाल कड़ी रह गई हो तो इसमें आप हलका सा पानी का चीटा देखे और आप धग दें ताकि हम दाल गल जाए हमारी दाल ऐसे ही रखने पर मेथी के पानी से ही गल गई थी यह देखे हमने दोबारे डग दिया था अब हम इसे खोल के फिर हम अपनी दाल को चेक कर लेंगे यह बहुत इटेस्टी लगती है यह बहुत ताकतवर होती है और यह नुकसान नहीं करती है यह देखे हमने जो सेंग को कूटा था उसको शामिल कर रहे हैं यह आप इस तरीके से बना के सफर में भी ले जा सकते हैं यह दो दिन तक सफर में भी आराम से चल जाती है क्योंकि इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहता है आप टिफिन के लिए भी इसे बना सकते हैं सुभे की नाश्ड़े के लिए डाइट के लिए और पिशन के लिए जो बीमार है उनको भी आप यह बनाके खिलाएं यह बहुती अच्छी होती है बहुती टिस्टी बनती है और फाइदे मन भी होती है मेती के खाने से आपको शुगर और पैर की दर्थ में भी आराम रहता है अलाँ आपरस